UP Tak, यूपी का नंबर वन यूट्यूब चैनल।
तो उन्होंने मुझ पर कॉन्फिडेंस किया और उन्होंने कहा, वाजपेयी, उसका मतलब अखिलेश का हाथ मेरे हाथ में देते हुए, मेरे एक ही बेटा है और तुम इंग्लिश के अध्यापक हो, तुम इसको पढ़ा दो। हाँ मैंने बताया, हमने कहा भाई एडमिशन हो गया है। तो बड़े खुश हुए।
जी जी
खुश क्या मतलब वो भी तो गार्जियन थे हम लोग।
जी।
तो उन्होंने एक तरीके से उन्होंने और उनकी पत्नी सरला ने, राजपाल जी ने और उनकी पत्नी प्रेमलता जी ने, समझे, बच्चे को बिल्कुल गार्जियन की तरीके से पाला।
इस समय मेरे साथ Etawah की वो शख्सियत है जिनके सानिध्य में अखिलेश यादव ने शिक्षा दीक्षा ग्रहण की, Avadh Kishor Vajpaayee जी। इन्होंने कक्षा तीन से लेकर के इंटरमीडिएट तक की शिक्षा का सानिध्य प्राप्त हुआ अखिलेश जी को, और कैसे मुलाकात हुई, कैसा व्यक्तित्व था अखिलेश का, कैसे शिक्षा हासिल की, वाजपेयी जी से जानेंगे और ये पूछेंगे कि कैसा आज बिहेवियर है उनका और कैसे निर्माण हुआ उनका शिक्षा का। आप अपना नाम और परिचय बताइए।
Avadh Kishor Vajpayee, civil line Etawah, ex lecturer, K K inter college, English, English lecturer, K K inter college.
ये बताइए कि अखिलेश जी आपके यहाँ किस कक्षा से पढ़ना शुरू हुए, कैसे मिले, कैसे परिचय हुआ, मुलायम सिंह जी ने आप पर कैसे भरोसा किया, ये पूरा वाक्य जो चर्चा में रहता है, लोग बड़े जिज्ञासु हैं, जानना चाहते हैं।
Mulayam Singh ji इतने ए, एक तरीके से पूरे नेशन के बहुत ही सीनियर लीडर, बहुत एक परिपक्व नेता थे। तो उन्होंने मुझको अपने बेटे के लिए, सिंगल सन अखिलेश थे अकेले, तो उन्होंने मुझ पर कॉन्फिडेंस किया और उन्होंने कहा, वाजपेयी, उसका मतलब अखिलेश का हाथ मेरे हाथ में देते हुए, मेरे एक ही बेटा है और तुम इंग्लिश के अध्यापक हो, तुम इसको पढ़ा दो। मेरे भाई हम लोग कई अंग्रेजी नहीं जानते हैं,
जी।
तो इसलिए तुम इसको ले जाओ और इसको अच्छी तरीके से समझे पढ़ाओ जाके। हम ले गए अखिलेश को। तो पहले हम और नेताजी दोनों लोग गए सिंधिया स्कूल। महाराज श्री महाराज सिंह जी स्वर्गीय विधायक भरथना उस समय जीवित थे, उनकी 205 नंबर गाड़ी एम्बेसडर आई। हम और नेताजी दोनों लोग सिंधिया स्कूल गए अखिलेश के एडमिशन के लिए।
कितनी उम्र रही तब अखिलेश?
अखिलेश के उस समय थे करीब दस ग्यारह साल के, ग्यारह वर्ष के थे अखिलेश।
अच्छा जी।
तो हम लोग दोनों लोग गए वहाँ पर मिलिट्री में, क्या नाम है, यहाँ पर सिंधिया कॉलेज में। सिंधिया कॉलेज की चढ़ाई पर किसी भी तरीके से गाड़ी नहीं चढ़ पाई और समझे मुलायम सिंह जी ने देखा कि अरे ये तो गाड़ी यहीं पे ब्रेक हो गई, हम तो एक ही बार आए हैं एडमिशन कराने के लिए, लेकिन ये तो अभी आएगा बारहवीं तक, यानी पाँच छः सात साल यहाँ पर आएगा। इसलिए उन्होंने वहीं से इरादा बदल दिया और मुझसे कहा वाजपेयी यहाँ मैं, वो इतने ज़्यादा भयभीत हो गए, उन्होंने कहा कि कि वाजपेयी यहाँ हम नहीं कराएंगे एडमिशन। और सीधे उन्होंने कहा कि अब तुम बताओ कहाँ पर। तो मैंने उनको राय दी, हमने कहा कि साहब मिलिट्री स्कूल भारत में पांच स्कूल हैं, इंडिया में केवल पांच स्कूल हैं, एक धौलपुर राजस्थान, दूसरा अजमेर, तीसरा चैल, दो दक्षिण में हैं। तो इस तरीके से पांच, जिसके की माननीय राजनाथ सिंह जिसके समझे रक्षा मंत्री हैं, उनके अंडर में ये स्कूल आते हैं। और स्कूल नहीं है कि मिलिट्री के तमाम लोगों ने नाम रख लिए मिलिट्री के, ये मिलिट्री के स्कूल वो हैं जिसमें उस समय जब नाइनटीन एटी थ्री में अखिलेश को एडमिशन कराया, उस समय तब वहाँ पर एक बच्चे के कम से कम पच्चीस तीस हज़ार रुपये मिलिट्री खर्च करती थी एक बच्चे पर। आज एक और डेढ़ लाख रुपए खर्च होते हैं एक बच्चे पर।
तो उस समय नेताजी किस पोजीशन में थे राजनीतिक?
नेताजी उस समय किसी भी हाउस के मेंबर नहीं थे जी।
अच्छा,
और उन्होंने मेरे मेरे और वहाँ पर मिलिट्री स्कूल राजस्थान में मेरे बहनोई SP मिश्रा वहाँ पर शिक्षक थे और मेरी बहन वहाँ थे, मेरे भांजे वहाँ पढ़ते थे।
राजनीतिक।
तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर बिल्कुल फैमिली जैसा एटमॉस्फेयर रहेगा, इसलिए उन्होंने एकदम राय दे दी, कहा कि वाजपेयी बस यहीं पर इसका एडमिशन करा दो और तुम्हें देखना है। तो साहब ये बताएं, मैंने यहाँ पर पढ़ा हुआ बेटा ये अखिलेश यहाँ पर सेंट मेरी का वहाँ पर ले गए, उसकी मैंने एक साल तैयारी की पहले यहाँ पर अच्छी तरीके से। मैं इंग्लिश के अध्यापक।
तो अब ये बताइए कि जिस तरह से अखिलेश जी का हाथ आपके हाथ थामा गया, उस समय नेताजी का आपका परिचय कैसे हुआ? नेताजी ने भरोसा कैसे आप पर ट्रस्ट किया कि नहीं आप अखिलेश का भविष्य बना सकते हैं?
नेताजी पहले से भी परिचित थे क्योंकि आते जाते रहते थे यहाँ पर। तो उन्होंने सोचा कि मतलब ये बात हम मेरे यहाँ मेरे चाचा जो थे, माई अंकल, यहाँ पर इस्लामिया कॉलेज में इंग्लिश के लेक्चर थे। तो वो, वो उनका बिल्कुल ऐसा था, ज़िले में दो दो ही तीन टीचर इस तरीके के थे, अग्रवाल साहब थे और जीपी वर्मा थे और वाजपेयी जी, ब्रज बीजी वाजपेयी।
जी।
ये लोग मतलब नोन जात, ये ऐसे जाने जाते थे कि ये इंग्लिश के master, great masters of English.
तो इस तरीके उन सबने जान लिया था कि वाजपेयी के, तो वो हमारे चाचा ने तो हम लोगों को प्ले वे मेथड में करा दिया एम ए, खेल खेल में। हम लोगों को कहीं कुछ नहीं करना पड़ा जाके, कि उनको उनके साथ खुरपी चला और इंग्लिश के एम ए हो जाओ। तो उन्होंने, लोग कहते थे कि वाजपेयी जी के यहाँ की डॉग भी इंग्लिश बोलता है।
अच्छा, तो मतलब नेताजी को ये मैसेज था।
हाँ, ये जानते थे कि कि उनके यहाँ वाजपेयी के यहाँ डॉग डॉग्स स्पीक इंग्लिश।
तो फिर ऐसी स्थिति में कि नेताजी मतलब आपके पास जब आए अखिलेश को लेकर के, तब अखिलेश की आ, उन वो उनको ऐसे कैसे, मतलब वो आपके किसी संपर्क में थे या आपके परिवार के किसी सदस्य से ज़्यादा निकटता थी?
ये हमारे परिवार के हमारे भाई साहब थे, उनके साथ वो क्लास फेलो थे में फिफ्टी नाइन में और सिक्सटी में यहाँ के के डी सी में दोनों लोग साथ साथ पढ़ते थे, तो इसलिए वो मेरे घर आते जाते थे।
बस उस समय राजनीतिक करियर उन्होंने शुरू किया था क्या?
राजनीतिक कैरियर तो वो उनका जसवंत नगर से हो हो चुका था शुरू पहले ही। और वो कौन नेताजी तो, तो उनका तो कैरियर वहाँ से विधायकी से शुरू हो गया था, समझे।
छात्र नेता बन चुके थे नेताजी मुलायम सिंह। अच्छा अच्छा अच्छा, उसी समय आपके पास लेके आए थे।
उस हाँ हाँ हाँ।
तो ये 1982 की बात है, तो उस समय अखिलेश पढ़ने में कैसे थे, क्या व्यक्तित्व था, मतलब स्वभाव से कैसे थे जैसे आम बच्चे होते हैं, क्या अलग था उनके?
बिल्कुल आम बच्चे के तरीके से था, बिल्कुल जो चीज़ लेकिन बताओ उसको तो बहुत अच्छी तरीके से इंटेलिजेंटली उसको बहुत ही ग्रेस्प कर लेता था। जो भी बताओ, मतलब जैसे मैंने इंग्लिश में उसको दिखाया, उसको बताया कि इस इस तरीके से करना है, क्रेमिंग करना है, याद करना है, समझो। एक एक राइटिंग, एक एक शब्द मैं खुद लिखता था। आज भी एट द एज ऑफ मतलब सिक्सटी साठ, मतलब मैं सिक्सटी एट का हूँ मैं, लेकिन आज भी मेरा राइटिंग आप देखेंगे आप तो कहेंगे कि अरे ये तो बिल्कुल मोती की तरीके से है। Still today my writing is so nice. तो इसको मैंने एक एक चीज़ बताई और सारी चीज़ें वहाँ पर मिलिट्री स्कूल में ले गए। इसके इंटरव्यू में 1983 की बात है, जब मैं इसको लेके गया, मैं और शिवपाल, ये फ़ोटो लगी हुई है, ये आप लेंगे जी, सब है।
अच्छा अच्छा अच्छा, शिवपाल सिंह साथ में थे। हाँ, मैं ले लूँगा उसको।
हाँ, तो इनको जब हम लेके गए तो वहाँ पर प्रिंसिपल ओपी भटनागर थे, प्रिंसिपल वहाँ के।
जी
ये 1982 की बात है, 83 की बात है, जब अखिलेश ने एडमिशन लिया तो प्रिंसिपल वहाँ पर ओपी भटनागर थे। उन्होंने, हमने उनसे पूछा, हम गए थे तो मैंने उनसे पूछा भटनागर साहब से, प्रिंसिपल साहब से, हमने कहा can I sit in his interview, क्या मैं अखिलेश के इस पैनल में जिसमें आप लोग इंटरव्यू ले रहे हैं बैठ सकता हूँ?
जी हम्म
I am not going to tell anything to the boy, the boy will be encourage to see his teacher and he will give the correct answer.
जी।
हमने ये बताया, हमने कहा मैं बच्चे को कुछ बताने के लिए नहीं यहाँ बैठ रहा हूँ, एक मतलब देहात की उससे आया हुआ बच्चा अपने अध्यापक को देख के उत्साहित होगा और इसलिए सही उत्तर देगा।
जी।
मैं चाहता हूँ प्रिंसिपल साहब, मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप अलाउ कर दें तो मैं बैठ जाऊँ। तो प्रिंसिपल ने, ओपी भटनागर ने मुझको अलाउ कर दिया कि आप बैठिए।
जी।
तो जब अखिलेश से ओपी भटनागर प्रिंसिपल ने पूछा 83 में, समझे, तो उन्होंने पूछा कि what is helmet. First question पूछा अखिलेश से कि व्हाट इज हेलमेट. तो अखिलेश ने, देहात का बच्चा, सैफई का निकला हुआ 11 साल के बच्चे ने जो पहला इंटरव्यू दिया और उसने कहा कि इट इज़ ए इम्पोर्टेंट और it is a important part, ये महत्वपूर्ण एक ए, ये हेलमेट जो है महत्वपूर्ण है, जो मस्तिष्क की रास्ता, हेड की रास्ता वो करता है, रक्षा करता है। It is a important part, it saves the head. ये एक महत्वपूर्ण पार्ट है जो कि मस्तिष्क की रक्षा करता है।
जी।
और mind is the very important organ of the body.
जी।
और जो दिमाग, मस्तिष्क जो है, जो शरीर का सबसे बहुमूल्य पार्ट है, उसकी रक्षा करने वाला ये हेलमेट है।
ये ये जवाब अखिलेश जी ने दिया।
ये अखिलेश का इंग्लिश में जवाब था, समझे।
अच्छा, इंग्लिश।
The principal was very much impressed with Akhilesh and he got admission there immediately.
अच्छा, तुरंत एडमिशन दे दिया।
हाँ, प्रिंसिपल साहब ओपी भटनागर समझे इतने प्रभावित हुए इस बच्चे से अंग्रेजी में एक एक बात सुन के, तो उन्होंने समझे उसी समय निश्चित कर लिया और उन्होंने अखिलेश का एडमिशन कर लिया।
नेताजी उस समय साथ में थे?
नेताजी साथ बने, शिवपाल सिंह साथ थे, लेकिन वो वहाँ पे इंटरव्यू में केवल टीचर बैठा था।
शिवपाल सिंह? ले, लेकिन बाहर जब आपने बताया होगा शिवपाल सिंह को।
हाँ, मैंने बताया, हमने कहा भाई एडमिशन हो गया है, तो बड़े खुश हुए।
जी जी।
खुश क्या मतलब, वो तो गार्जियन थे हम लोग, तो मैं टीचर।
जी। जी जी जी। तो ऐसी स्थिति में शिवपाल सिंह के साथ अखिलेश की चाची जी भी थी क्या?
नहीं, अखिलेश की चाची नहीं थी।
अच्छा, तो एडमिशन के टाइम पर फिर जब उन्हें बताया होगा कि आपके भतीजे ने इंग्लिश में जवाब दिया है तो वो कितने खुश हो रहे थे?
अरे बहुत वो खुश थे, वो जानते थे, सब जानते। आपको ये भी बता दूं कि ये लोग बहुत ही मतलब बहुत विश्वास करते थे मुझ पर।
जी जी।
और उस हम ये मतलब अखिलेश का तो पोर्शन आप पूछ ही रहे हैं, इसके बाद भी ये इन लोगों ने अपने यानी शिवपाल ने अपनी बेटी अनुभा, अंकुर, राजपाल जी ने अपने बेटे अंशुल को मेरे पास पढ़ने के लिए भेजा, मैंने पढ़ाया उन लोगों को, यानी परिवार को मैंने पूरा, माने सैफई परिवार को पूरा शिक्षित करने वाला इंग्लिश में मैं ही हूँ।
इंग्लिश।
मुझे बहुत गौरव और गर्व है कि मैं अखिलेश जैसे समझे लड़के का गुरु।
क्योंकि अब तो अब तो अब तो बताते हैं कि अखिलेश यादव खूब अच्छी अंग्रेजी भी बोलते हैं।
मैंने अखिलेश से पूछा सैफई में, हमने कहा अखिलेश ये अब तो तुम मतलब काफ़ी तुमने पिकअप कर लिया है।
जी। हाँ।
तो अखिलेश बोले सर इन्हीं चरणों की कृपा से आज मैं अमेरिका और इंग्लैंड में, यूके में इंग्लिश बोलता हूँ।
तो फिर ये बताइए कितना गौरव महसूस करते हैं कि अब अखिलेश यादव इंग्लिश भी अच्छी बोलते हैं। पहली बार जब चीफ मिनिस्टर बने उस समय उनका व्यवहार में कहीं कोई परिवर्तन आया, मतलब वो पूरी बात, कोई ऐसा वाकया,
पहली बार जब मुख्यमंत्री हुए 2012 में, तो उन्होंने सबसे पहले मतलब हमारा करीब करीब सात आठ साल से उनका टच नहीं था, क्योंकि उससे पहले वो वहाँ पर बेंगलोर में गए बीटेक करने के लिए, वहाँ फोर ईयर कंप्लीट किए। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया गया इंजीनियरिंग करने के लिए। उसके बाद मेरा हुआ उनसे, उसके बाद मैंने एक तरीके से लंबे गैप के बाद 2012 में मुख्यमंत्री बनता है और अपने शिक्षक को याद रखता है। It is a thing of grace. ये बहुत शान की बात और गौरव की बात है।
मतलब अब वो सम्मान किस तरह से करते हैं जब कभी ऐसे?
इस आज भी मतलब वो ही जो उन्नीस सौ तिरासी में था, आज भी मैं आपके आप मोबाइल से दिखाता हूँ, मेरा डेली टच है, मैं उसको फॉरवर्ड करता हूँ और वो मेरे सारे उन चीज़ों को फॉलो करता है, मेरे लाइन पे रहता है।
तो फिर ऐसी स्थिति में जैसे आप जब कभी गए भीड़ में, गैदरिंग में, तो कैसे आए वो आपके पास, कैसे मिले? सिक्योरिटी भी बहुत रहती है,
सिक्योरिटी रहती है, लेकिन एकदम उन्होंने जब भी मैं से जैसे मैंने मैंने देखा मुझको, तो उन्होंने एकदम ब्लैक कमांडो को हटाया और कहा कि सर को आने दो, और सबके सामने पूरे चाहे समझे लाखों लोग खड़े हों, मुझे फ़ख्र है कि आज भी उसका व्यवहार न कतई भी नहीं बदला है, वैसे ही है मेरे लिए।
आशीर्वाद लेते हैं।
हाँ, पूरा आशीर्वाद।
तो अब अभी बीच में गतिविधियां हुई कि समाजवादी पार्टी में मुख्यमंत्री के बाद जब वो हुआ तो चाचा ने उनको पाला पोसा, ऐसा बताते हैं, चाचा के साथ रहे भी थे वो यहाँ पर। और उस समय जब एडमिशन कराने गए थे तो आपके साथ शिवपाल सिंह साथ में गए थे, तो दोनों अलग हुए। तब उस समय स्थितियां कुछ विघटन की रहीं और कल फिर अचानक से मुलाकात हुई, अखिलेश जी फिर मिले गए। तो दोनों स्थितियों को आप कैसे देखते हैं?
देखिए वो शिवपाल का, शिवपाल ने देखिए नेताजी तो पॉलिटी पॉलिटिकल उस और शिवपाल उस समय पढ़ रहे थे, वो उस समय एमए के छात्र थे जब अखिलेश पढ़ने जब वहाँ पर धौलपुर, तो उन्होंने एक तरीके से उन्होंने और उनकी पत्नी सरला ने, राजपाल जी ने और उनकी पत्नी प्रेमलता जी ने, समझे, बच्चे को बिल्कुल गार्जियन की तरीके से पाला, ये मैं कह सकता हूँ, क्योंकि जितने साल वो अड़तालीस साल का है अखिलेश आज, तो मैं उसके बराबर उसके टच में रहा। दस साल वो बर्थ के निकाल दीजिए स्कूल के पहले वाले, बराबर मैं टच से रहा, आज भी मैं टच में हूँ, समझे। इन लोगों का ये लोग व्यवहार एक तरीके से गार्जियन रहे और रहेंगे।